हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस आज मैं आपके साथ यही वाला फेस पैक शेयर करूँगी जिसके साथ आपकी स्किन से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स दूर होंगी। जैसे अगर आपके फेस पर कील मुहासों की प्रॉब्लम है, पिंपल्स की प्रॉब्लम है और उसके बाद उसके दाग रह जाते हैं, उन उन दाग धब्बों को दूर करने करने के लिए ये फेस पैक बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें। और गाइस इसी से रिलेटेड मैंने एक और फेस पैक अपने चैनल पे अपलोड किया है। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लेना। तो गाइस चलिए बढ़ते हैं इस फेस पैक की और। तो ये फेस पैक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा अगर आप इसे हफ्ते में दो बार यूज़ करते हैं तो। तो गाइज़ जहाँ पे मैंने फ़र्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है flaxseed. तो गाइज़ जो flaxseeds होते हैं वो काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं हमारी स्किन के लिए। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरीज होती हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, फाइबर होता है, जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। गाइस मैंने flaxseed से एक फेस फेस पैक बनाया था जो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। मैं उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखना। तो इसके साथ ही मैंने गाइस जो सेकंड इंग्रेडिएंट लिया है वो मैंने लिया है मुल्तानी मिट्टी और रोज़ पेटल्स। तो गाइस जो रोज़ पेटल्स होती हैं इससे इसमें विटामिन सी, बी और के होता है जो हमारी स्किन के डैमेज सेल्स को रिपेयर करता है और हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाए रखता है। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और हमारी स्किन को सुंदर बनाए रखने में रोज़ पेटल्स काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। इसके साथ हमारे फेस पे जो भी एक्ने होते हैं, पिंपल्स होते हैं, वो सारी सारे दूर होते हैं। और इसके साथ साथ जो भी हमारे फेस पे कालापन होता है, डार्क सर्कल्स होते हैं, वो भी दूर होते हैं। तो मैंने यहाँ पे flaxseed को पीस कर उसका भी पाउडर बना लिया है और जो मुल्तानी मिट्टी और रोज़ पेटल्स थी उनका भी मैंने पाउडर बना लिया है। तो गाइस मुल्तानी मिट्टी तो हमें ज़रूर यूज़ करनी चाहिए गर्मियों में। अगर हम रोज़ पेटल्स मुल्तानी मिट्टी को यूज़ करते हैं तो उसके साथ हमारी स्किन को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। तो गाइस चलिए देख लेते हैं इस फेस पैक को बनाने के लिए हमें कौन सी कौन सा इंग्रेडिएंट कितना लेना है। तो गाइस यहाँ पे मैंने एक आ, कटोरी ले ली है और इसमें अब हमें ऐड करना है एक चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है मुल्तानी मिट्टी और रोज़ पेटल्स का पाउडर और और इसी में मैंने एक चम्मच flaxseed का पाउडर डाल लिया है। तो गाइस जो मुल्तानी मिट्टी होती है वो हमारी स्किन को टाइट करती है और इसके साथ साथ हमारी स्किन को अगर हम बात करें तो वो हमारी स्किन को क्लीन भी करती है और स्किन शाइनिंग के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है मुल्तानी मिट्टी। तो ये हमारी खूबसूरती को निखारने में और संवारने में बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होती है। तो इसमें गाइस मैंने जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है वो मैंने लिया है हनी। तो गाइस जो हनी होता है वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये एक तो हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, सेकंड इसके साथ जो भी हमारे फेस पे दाग धब्बे होंगे वो सभी अगर हम इसे यूज़ करते हैं तो धीरे धीरे दूर होने लगते हैं। तो हमें हनी भी अपनी होम रेमेडीज़ में ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो गाइस हनी के साथ हमारे फेस को फेस पर चमक आती है अगर हम इसे रेगुलर यूज़ करते हैं। तो गाइस इसके बाद जो मैंने इस होम रेमेडी में, इस फेस पैक में मैंने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड किया है वो मैंने ऐड किया है रॉ मिल्क। तो गाइस यहाँ पे मैं रॉ मिल्क ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे दो चम्मच रॉ मिल्क इस इन इंग्रेडिएंट्स में ऐड किया है। तो गाइस जो रॉ मिल्क होता है वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। वो एक नेचुरल क्लींजर का काम करता है और हमारी स्किन को टोन टोन हमारी स्किन पे टोनर का काम भी करता है और एक अच्छा मॉइस्चराइज़र भी है। इसके साथ जो भी हमारे फेस पे ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम होगी वो दूर होगी और हमारी जो स्किन है वो चमकदार बनेगी अगर हम रॉ मिल्क को अपने होम रेमेडीज़ में यूज़ करते हैं। तो गाइज़ ये मेरा फेस पैक जो है वो बनकर तैयार है। तो आपको क्या करना है, इस फेस पैक को अपने फेस पे अप्लाई करना है और पंद्रह से बीस मिनट तक इसे लगाकर ऐसे ही छोड़ देना है। तो आप इसे हफ्ते में दो बार यूज़ करें और आपको क्या करना है, इसे लगाकर 20 मिनट तक छोड़ने के बाद आपको नॉर्मल पानी के साथ अपने फेस को वॉश कर लेना है। और इसके बाद आप चाहें तो आप कोई भी मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आप आइसिंग करना चाहें अपने फेस पे तो उसके लिए मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी काफ़ी आइसिंग की वीडियोस अपलोड कर दी है। लेकिन अगर आप इसके ऊपर रोज़ पेटल्स की आइस अपने फेस पे लगाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा आपको। तो उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लेना। तो गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो। मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि इसी से मिलती है हमें मोटिवेशन और अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड करने की। तो मिलते हैं।